सब्सक्राइब किजिए माई यूटूब चैनल एंड प्रेस बैल आइकॉन फॉर लेटस अपडेट दोस्तो आज हम बात करेंगे एक ऐसे मुबाइल फोन की जो ऑगस्ट 2018 में लाँच हुआ है और कमाल का फोन है बहुत ही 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 जिनको अच्छा high quality वाला high conversion वाला high end अगर mobile चाहिए तो Xiaomi Pocophone बहुत ही बहतरीन है हम देखते हैं इसका look तो आप देख रहे हैं कितना बहतरीन है और screen में काफी बड़ा है ये जो है वो 5.3 ने बलके ये 6.18 का जो है इसका screen है काफी बड़ा screen है ये तो हम देखते हैं configuration क्या है इसका Xiaomi Pocophone F1 तो बात करते हैं configuration तो इसका network है GSM HSP LET 4G network इसमें काम करेगा और ये launch हो रहा है 2018 में और अगर इसके weight की बात करें तो 180 gram का है ये और इसका display है IPS LCD capacity touch screen 16 million colors है और अगर size की बात करें तो 6.18 इसका 6.18 इंच का है ये काफी बड़ा normal phone से काफी बड़ा है ये टैबलेट से थोड़ा कम है और इसके बाद अगर हम देखेंगे resolution तो 1080 है in 22246 resolution है और 403 ppi है यानि काफी अच्छी तस्वीर इसमें आपको फोड़ा काफी अच्छी नज़र आएगी और इसका video भी जो है 1080 के ऊपर इसका video है और 30 frame rate और 60 frame rate पे भी इसका video recording होता है glass की बात करें तो Corning Gorilla Glass है लेकिन confirm नहीं लेकिन जहां तक expect करते हैं ये जो है Corning Gorilla Glass रहेगा और इसका operating system हम देखेंगे तो MIUI 9.6 है Android 8.1 Oreo इसका जो है अगर हम इसकी बात करें तो ये बहुत ही अच्छा speed में चलेगा smoothly जलेगा अब कितना भी heavy game जितने भी आज के जो latest heavy game है ये अगर आप इसमें install करते हैं तो बहुत ही आराम से इसमें चलेगा कहीं भी आपको lagging नजर नहागा या hang नहीं होगा ये बहुत ही बहुत ही बहुत हाई configuration वाला है और हम देखते हैं CPU जो है octocore है GPU in Adreno 630 है जो काफी बहतरिन है और अगर external storage के बात के तो 256 GB इसकी जो external card support करता है और dual SIM है आप 256 का जो है external card लगा सकते हैं micro SD card और अगर हम देखते हैं battery तो 4000 mAh battery है और एक दिन तक तो आराम से चलेगी सुबह आप चार्ज तो सुबह के नौ से लेके रात के नौ के तक आराम से battery एक दिन आराम से चलेगी आपको दोबारा charging की जरुरत नहीं पड़ेगी आपके यूज के पर भी इस डिपेंड करता है और अगर हम internal storage की बात करें तो internal storage भी जो है वो 256 GB है और अगर आप 8 GB RAM के साथ लेते हैं तो आप 256 GB internal storage भी अगर आप 6 GB RAM लेते हैं तो आपको इसमें दो आपको मिलेंगे एक 64 GB और 128 GB तो तीन इसमें वेरिंट है तीन टाइप के हैं आपको 8 GB मिलेना है या 6 GB मिलेना 6 GB में दो option है 64 GB या 128 GB internal storage रहेगा अगर आप 8 GB के साथ रहेंगे तो इसके साथ एक ही है 256 GB RAM camera की बाइद करेंगे तो camera जो है वो 2 M megapixel camera है और price की बात करेंगे तो 21,000 से लेके 29,000 तक की इसकी price बैठती है तो अगर आपको ये configuration अच्छा लगता है तो आप ये mobile जरूर खरी दिए और इसके अंदर एक minus one जो है जो है जो इसका body जो है वो metallic body नहीं है बलके ये plastic body है लेकि high end के game खेलना चाते है उनके लिए mobile बहुत अच्छा है तो जैसे भी ये market में आएगा आप अगर mobile लेने की अगर आपको अच्छा है तो आप ये mobile जरूर लीजिए और मिलते हैं अगले विजिए में अगले विजिए में फिर कोई अच्छे mobile के साथ मैं आपके सामने होगा तब तक के लिए बाई बाई